हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं टेक्निकल टाइम और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकन को दबाना ना बुलिए दोस्तों लेटा स्टुडियो सबसे बुलिए अपने अंडरीड डिवाइस में पाने के लिए आज मैं आपको दिखाऊंगा आउट टू इन कि अपनी दिवाइस को आप इस तरीके से केंपूटर बना सकते हैं यहांना देशेर कैंडूटर मभाले केंपूटर बना सकते हैं जयरी कलिकों यहां पर मेरा नीचे जो Chrome है इसे ही दिखाता हूं दोस्तो Chrome को Open कर लीजिएगा दोस्तो इसमें जो है कुछ करने की या टेंचन लेनी की जुरूरत नहीं है दोस्तो यहां पर पहले दिखाऊंगा दोस्तो आप यहां पर देख सकते हैं यह नॉर्मल यूटूब कैसा है दिखा रहा है तो चलिए डेश्मोडा करके किस तरीध आप दिखाएं गाएद आप दिखाऊंगा यह जो side में जो है तीन बटन दिखा रहा है इस पर क्लिक कर लिजे request desktop side जी हाँ दोस्तो इसे on कर लेना है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यह right mark यानि कि यह on हो चुका है अब दीखिए दोस्तो आप YouTube पर क्लिक कीजिए यानि कि www.youtube.com और direct यहाँ पर show है दो आप देख सकते हैं दोस्तो यह दिखिए दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो है पूरी तरह से बदल गया दोस्तो जैसे कि जैसे आपके laptop में आपके computer में PC में किस तरीके से चलो होगा उस तरीके से यह on हो गया है दोस्तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर search की ranking भी दिखाएगा दोस्तो कि ने बोलके यह दिखिए दोस्तो यह open हो रहा है यह जो है थोड़ा यह दिखिए आपको desktop mode enable करना है दोस्तो इस तरीके से जो है आप बहुत आसानी से हाउ टू इनेबल desktop mode in Android जिहा दोस्तो इस तरीके से बहुत आसानी से आप जो है desktop mode को अपने Android device में on कर सकते हैं बस इसे क्लिक किजिए इसे क्लिक कीजिए बहुत सरे side होते हैं दोस्तो सोरी laptop में open होते हैं यानि कि PC में open होते हैं उसे बहुत आसानी से आप जो है अपने under device में भी open कर सकते हैं मैंने भी बहुत इसी तरीके से दोस्तो इस टाफ mode on कर देता हूं यह जो बाद में जो है काड़े तो डेस्टाप मोड बंद हो जाएगा इसे मारे तो डेस्टाप मोड अन हो जाएगा दोस्तों आज के वीडियो में इतना है अगर कुछ भी सवाल हो तो नीचे कमेट कर दीजिए दोस्तों तन्यवाद